teenage एज में आते ही स्किन केयर प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं, चाहे मेल हो या फीमेल, दोनों ही इन समस्याओं से जूझते हैं। चाहे वो acne पिंपल की प्रॉब्लम क्यों ना हो, अगर आपकी स्किन है तो वो ड्राई और डल लगने लगती है, अगर ऑयली स्किन है तो वो टेक्सचर फेस आ जाता है या फेशियल हेयर्स की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। सो हाय, मैं हूँ Bhavna और मैं आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल शाइन विद Bhavna में। जो मुझे ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं, थैंक यू सो मच, क्योंकि हमारी फैमिली लगभग थर्टी सिक्स थाउजेंड पहुंचने ही वाली है। एंड जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो नीचे है रेड कलर का बटन, जिसे आप प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको ऐसी अमेजिंग वीडियोस मिलती रहें। लाइक करने से मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए कुछ अच्छा अच्छा कंटेंट ला पाऊँ, इसके लिए मुझे प्रोत्साहन मिलता है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं acne and pimple prone skin के लिए। सो जो teenage एज है, इसमें हमें मिनिमम स्किन केयर की आवश्यकता पड़ती है एंड केमिकल से दूर रहना पड़ता है। आप ऐसे प्रोडक्ट्स चूज़ करिए जिसमें बहुत ही लेस केमिकल हैं, बहुत ही नेचुरल चीज़ों से बनाए गए हैं। अगर मैं ब्रांड्स की बात करूं तो आप बायोटिक ब्रांड की तरफ जा सकते हैं, आप हिमालय की तरफ जा सकते हैं, इवन मामा अर्थ के जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं। एंड अगर आपको acne पिंपल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो उसका रीज़न जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जो acne pimples की प्रॉब्लम है वो काफ़ी रीज़न से आपको आ सकती है। तो जो सबसे पहला रीज़न है वो है हार्मोनल इश्यूज़। अगर आपके हार्मोन्स जो है वो ठीक नहीं है, इम्बेलेंस है, तो उसमें भी pimples आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं। अगर आपको कुछ ऐसा इशू है तो आप डॉक्टर्स की सलाह ले सकते हैं, आप कुछ ऐसे मेडिकेशन ले सकते हैं जिससे आपके जो हार्मोनल इम्बेलेंस है वो प्रॉपर बैलेंस में आ जाए, उससे आपके जो acne pimples की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। जो सेकंड रीज़न है वो है ये, अगर आपकी ऑयली स्किन है एंड आप बहुत ज़्यादा सीबम प्रोडक्शन हो रहा है एंड आप अपने फेस को अच्छी तरह से साफ़ नहीं कर पा रहे हैं, ऑयल को नहीं हटा पा रहे हैं एंड बाहर पॉल्यूशन भी बहुत ज़्यादा है, इवन घर में भी आप देखेंगे धूल मिट्टी, आप कहीं पर भी हाथ लगा के देखिए, सफाई की है थोड़ी देर बाद ही धूल मिट्टी आ जाती है। तो वो जो धूल मिट्टी है अगर आपके पोर्स में वो फिल हो रही है, उससे भी acne pimples की प्रॉब्लम आ जाती है। तो इसके लिए आपको अपने चेहरे को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर ऑयली स्किन है तो ऐसा नहीं है आपको दिन में तीन से चार बार फेस वॉश करना है, आप दिन में तीन से चार बार फेस वॉश करिए, बट आपको जो फेस वॉश यूज़ करना है वो सिर्फ दो टाइम यूज़ करना है, एक मॉर्निंग में, एक आपको नाइट में। एंड अगर बीच में आपको फेस को वॉश करने की ज़रूरत पड़ रही है तो आप ठंडे पानी से सिर्फ ऐसे स्प्लैश करके अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। दूसरा यूज़ कर सकते हैं आप रोज़ water, कॉटन में लगाइए एंड अपने फेस को अच्छी तरह से वाइप करिए। तो इस तरह से आपको अपने फेस को क्लीन करना है, एक्स्ट्रा फेस वॉश नहीं लगाना है, दो से ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है।
इससे भी आपका जो है सिबम जो प्रोडक्शन है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप बार बार फेस वॉश करके अपनी स्किन के ऑयल्स को निकालते चले जाएंगे तो हमारी स्किन भी इंटेलिजेंट है, वो और सीबम प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर देती है। तो इसके लिए आपको सिर्फ फेस वॉश दो टाइम यूज़ करना है, बाकी टाइम आप पानी या रोज़ वाटर का यूज़ कर सकते हैं। और जो रीज़न है वो ये है कि आपके जो फेशियल हेयर्स हैं अगर उनका रिमूव करने का तरीका सही नहीं है तो भी आपकी जो स्किन है वो ब्रेकआउट कर सकती है, स्पेशली मेल्स, क्योंकि मेल्स का क्या होता है, ये टाइम होता है आपकी मुस्टैच एंड बियर्ड आने का। अगर वो हटाते हैं, रेज़र यूज़ करते हैं, तब भी pimples एंड acne निकलने का बहुत ज़्यादा चांस होता है, इन्फेक्शन होने का चांस होता है। सो इसके लिए प्रॉपर नॉलेज होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आपको अपने फेस को शेव भी करना है तो किस तरीके से शेव करना है। एंड उससे पहले आपको फोम ज़रूर लगानी है ताकि आपका जो पार्ट है वहाँ पे जो आपकी स्किन है वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, बाल थोड़े सॉफ्ट हो जाएं एंड आप अच्छे से शेव कर पाएँ। फोर्थ, अगर आपके फेस पे एक्स्ट्रा जो डेड स्किन है वो जमा होती जा रही है, आप उसको रिमूव नहीं कर रहे हैं, तो भी आपकी acne pimples होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सो इसके लिए मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ होममेड स्क्रब्स जो आप यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आप यूज़ कर सकते हैं लेमन प्लस शुगर। आपको एक नींबू का जूस लेना है, उसमें थोड़े से शुगर के ग्रैन्यूल्स डालने हैं एंड उसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। शुगर डाइल्यूट नहीं होनी चाहिए, वो आपके फेस पे फील होनी चाहिए एंड इससे आप अपने फेस को स्क्रब कर सकते हैं। दोनों ही जो चीज़ें हैं वो नेचुरल है। तो लेमन जो होता है वो थोड़ा एसिडिक होता है, तो ये आपकी जो फेस पे अगर मार्क्स भी हैं तो इनको भी रिमूव करने में हेल्प करेगा। शुगर है तो वो आपके फेस को मॉइस्चराइज़ करेगी, साथ के साथ आपके फेस की जो डेड स्किन है उसको निकालेगी। अगर आपको लेमन सूट नहीं होता है तो आप दूसरा जो स्क्रब है वो यूज़ कर सकते हैं। आपको लेना है थोड़ा सा चावल का आटा, इसमें आप थोड़ा सा मिल्क ऐड कर सकते हैं, रॉ मिल्क, कच्चा दूध। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आप अपने फेस पे अच्छी तरह से स्क्रब करिए पाँच से दस मिनट। उसके बाद सूखने के लिए छोड़ दीजिए, देन ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। तो ये भी एक बहुत अच्छे स्क्रब की तरह वर्क करता है एंड आपकी फेस पे एक स्किन लाइटनिंग की तरह काम करेगा, ऊपर से आपकी डेड स्किन तो रिमूव करेगा, तो आपका जो फेस है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड सपल हो जाएगा। तो ये जो दोनों रेमेडीज़ हैं ये मेल फीमेल दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। एंड teenage एज में ज़रूरी नहीं है कि आपका जो फेस है वो ऑयली ही रहेगा। कई लोगों की जो स्किन है बहुत ज़्यादा ड्राई एंड बहुत ज़्यादा डल हो जाती है, तो वो यूज़ कर सकते हैं ग्लिसरीन। उसमें आपको यूज़ करना है थोड़ा सा रोज़ वाटर, थोड़ा सा लेमन का जूस एंड इसको मिक्स करके अच्छी तरह से फेस पे लगाना है। एक्स्ट्रा ड्राई स्किन है तो आप हनी भी डाल सकते हैं। तो ये आपके फेस को एक तो अच्छी तरह से हाइड्रेट करके रखेगा, ऊपर से जो डल स्किन है उसको रिमूव करेगा। क्योंकि ये सारे जितने भी मैंने इंग्रेडिएंट्स बताए हैं ये ग्लोइंग स्किन देने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। इवन मैंने अपनी एक शॉर्ट्स वीडियो में विटामिन सी टोनर आप घर पे कैसे बना सकते हैं वो आपके साथ शेयर किया है, आप उस शॉर्ट्स को भी देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने बनाया था ऑरेंज टोनर जो आपकी स्किन को बहुत ही अच्छा ग्लो देगा, आप यकीन नहीं मानेंगे।
मैं अभी इसको बना के ही यूज़ करती हूँ एंड फेस पे आप देख सकते हैं अच्छा सा ग्लो देखने को मिलेगा। तो आप इसको भी बना सकते हैं अगर आपकी डल ड्राई स्किन है। इवन ऑयली स्किन वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा अमेजिंग टोनर है एंड आप अपने घर में बना सकते हैं विदाउट एनी केमिकल्स। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो आप मुल्तानी मिट्टी का यूज़ कर सकते हैं। मुल्तानी मिट्टी हमारे स्किन के लिए बहुत ही वंडर्स करती है। एंड आपको क्या करना है, जो मुल्तानी मिट्टी है, बहुत लोग क्या करते हैं इंस्टेंट फेस पैक बनाते हैं कि मुल्तानी मिट्टी का पाउडर लिया, पानी मिक्स किया एंड इंस्टेंटली फेस पे लगा सकते हैं। बट आपको ऐसा नहीं करना है। जो इसका तरीका सही है यूज़ करने का वो ये है, आप इसको रात को पानी में मिक्स करके रख दीजिए एंड सुबह ये पूरा जो इसकी तासीर है ना वो थोड़ी ठंडी है, ये बहुत ही अच्छी है आपकी स्किन के लिए। एक तो आपकी स्किन को ठंडा रखेगी। बहुत लोगों के फेस पे पेट की वजह से भी ना acne या pimples की प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जो हीट होती है हमारे फेस की स्किन जो है सेंसिटिव होती है, तो वो हीट आपके फेस से निकलती है, जिसकी वजह से आपके acne pimples होते हैं। तो ये आपके फेस को ठंडा तो रखेगी ही, साथ के साथ जितना एक्स्ट्रा आपका ऑयल या सेबम है उसको सोक कर लेगी। आपके जो नेचुरल फेस के ऑयल्स हैं उनको डिस्टर्ब नहीं करेगी, आपका पीएच लेवल को मेंटेन करके रखेगी। तो बहुत ही ज़्यादा वंडर्स करती है ऑयली स्किन वालों के लिए। आप इसको डेली भी यूज़ कर सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है एंड बहुत ही ईजिली अवेलेबल है, बहुत ही ज़्यादा सस्ती है। अगर आप ब्रिक को ला के फाइन पाउडर घर में करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। जो सेकंड चीज़ है वो है ये कि आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना है। लगभग 20 किलो पे हमें 1 लीटर पानी पीना चाहिए। तो अगर आपका वेट 40 है, 30 है तो आप 1.5 से 2 लीटर आराम से पी सकते हैं दिन में। तो आपको अपना पानी की भरपूर मात्रा पीनी है। सो, अगर आप teenage एज में जा रहे हैं, आपको ये सब प्रॉब्लम्स होती हैं, तो आप इन चीज़ों के पॉइंट्स बना सकते हैं एंड आप देखेंगे जब जब आप ये रेमेडीज़ करेंगे आपकी स्किन में बहुत ही अच्छा इफेक्ट देखने को मिलेगा। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, अगर आपके लिए ये हेल्पफुल है, तो आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में भी इसको शेयर करिएगा। सो ये था मेरा आज का वीडियो। मिलेंगे नेक्स्ट एक और अमेजिंग वीडियो में। तब तक you all take care, bye bye.